मेश नए आपके पक्ष में आने से लाव मिलेंगे ब्रहस्त जीवन में सुक्ष शान्ती रहेगी नए कार्यों का आयोजन हाथ मिलेंगे अधूरे कार्य आप पूरा कर सकेंगे मिथोद गणीश जी कहते हैं कि आज आपको थोड़ी प्रतिकूलताओं का सामना करना पड़ेगा स्वास्ते खराब हो सकता है जिसके कारण कोई भी कारे करने का उच्साहम मंद रहेगा नौकरी रिंदे की जगा भी साथी कर्मचारियों का और उच्पदादिकारियों का व्यभार सहयोग पूर्णा होने से मान सिखाताशा पैदा होगी कर्क गणीश जी कहते हैं कि आज के दिन आप पर नकरात्मक व्यभार हावी रहेंगे क्रोध अधिक रहेगा स्वास्ते की सम्मन में शिकायत रहेगी अनयतिक काम पृत्ति और चूरी जैसे विचारों पर सहयम रखें अन्यधा अनिष्ठ हो सकता है सिंख गणीश जी कहते हैं कि आज के दिन आप मनुरंजन तथा खूमने फिड़ने में समय व्यदीत करेंगे फिर भी सांसारिक मामलों के विशय में आपका व्यभार उदासीन रहेगा जीवन साथी का स्वास्ते खराब होने की सम्हावना है गणीश जी कहते हैं कि परिवार में आनंद यमुच्साह का वाता वरन रहने से आपका मन भी प्रसंद रहेगा स्वास्ते बना रहेगा विमार व्यक्ती की तबियत में सुधार होने से राहत का अनुभफ होगा कारे में सफलता और रियश मिलेगा तुला आज आप अपनी कल्पना शक्ति और सुजन शक्ति को अच्छी तरह काम में लगा सकेंगे बौधिक प्रवर्तियां या चर्चा में भाग लेना आपको पसंद आएगा संतान की तरफ से शुब समाचार मिलेगा उनकी प्रगति होगी गणेश जी आपको आज का दिन शांती से व्यतीत करने की सला देते हैं शारीरिक स्वास्ते तो बिग्रे का ही मांसिक रूप से भी आप स्वास्ते नहीं रह सकोगे माता की स्वास्ते की संबंद में चिंता रहेगी पारिवारिक सदस्यों के साथ अन्बन होने से मन दुखी होगा धनू गनीशी कहते हैं कि आज आप पर गून रहे सिवाद और अध्यात्मित्ता का रंग चड़ेगा इसलिए इस विशे में गहरे उतरने का प्रयास करेंगे नई कारे करने के लिए प्रेरित होंगे स्वास्ते अच्छा रहेगा और आपका मन प्रसन रहेगा मकर ना बोलने में नो कुड इसका हावत की अथार्थता को समझ कर आप यदि वाने पर सयम रखेंगे तो बहुत से अनर्थ होने से रुख चाएंगे पारिवारिक सदस्यों के साथ मनमुटाफ ना हो उसके लिए यह बात आवशक है विध्यार्थियों को पढ़ाई में परिश्रम करने पढ़ेंगे कुम्ब गनिशी के बताय अनुसार, शारी रेक, मानसिक तता आर्थिक प्रतेक तृष्टी से आज का दिन आपके लिए अच्छा सावित होगा परिवार जनों के साथ सुरुची पुन भोजन का आनंद उठाएंगे मित्रों के साथ बाहर खूमने जाने का आयोजन होगा मीन थोड़े समय में भाग लेने की लालत छोड़ने और पूजी निवेश में ध्यान रखने की कणिशी सला देते हैं आज थोड़े मन की एक आग्रता कम रहेगी शारीरिक स्वास से खराब होगा संतान की सवस्या उलजन में डालेगी स्वजनों से दूर जाने का अफसन आएगा